परिक सिद्सर आज से हम नया सब्जेक्स एंडुइड स्टार्ट करने वाले हैं तो अब हम ज्यादा बाते ना करते हुए एंडुइड स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे एंडुइड का इंट्रोडक्शन हम सबसे पहले देखेंगे एक्चुली एंडुइड क्या है वह हम देखेंगे तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले निएकस कर देता है तो यहाँ पर जो है वह क्या है एक्चुली एंड्रोड इंट्ड लीनुक्स बेस auditorering सिस्टम फोर मोबायल डीवारस यह एक एक operating system है linux based जो हमारे mobile device के लिए हम use करते हैं android specially specially developed for application android चीज़ हो है वो application developed के लिए ही बना हुआ है there are more than 4 lakhs applications in android market अभी 4 lakhs से भी ज्यादा android applications market के अदर available है android है वो open source है यानि freely available है तो यहां पर यह introduction है android का और मैं थोड़ा ज्यादा आपको बता देता हूं android actually android is a complete set of software for mobile device such as tablet computer, notebook, smartphone, electronic book reader, set of box यह सब के लिए एक software का काम करता है android और android की मदद से हम लोग क्या बनाएंगे application भी develop करेंगे android mobile के अंदर फिर से बता देता हूं it contains a linux based operating system middleware and key mobile applications इसकी help से हम क्या करेंगे mobile application develop करेंगे ठीक है और यह linux based operating system है ठीक है nowadays यह simply mobile application ही नहीं develop करती nowadays यह many device के अंदर यूज होता है android का mobile के अंदर यूज होता है tablet के अंदर यूज होता है तो nowadays यह simply mobile related नहीं आप देखोगे अभी काफी चीज़े आ गई है android related simply mobile ही नहीं है अब android tv आने लगे है तो यह है android का थोड़ा बहुत introduction ठीक है अब आगे बढ़ते हैं तो android is under developed by google and open handset alliance यह development google और open handset alliance की मदद से हुआ ठीक है इसकी हिस्टी भी थोड़ी बहुत देखेंगे पहले google और google ने इसको purchase किया और google के बाद open handset alliance यानि सभी companies जो है उसका एक organization है जहांपे सभी companies ने code को merge करके बनाया यानि सभी लोग code का implementation कर सकते है उसके लिए open handset alliance अभी आगया आएगा ठीक है simply फिर से बता देता हूं introduction to android के अंदर यह operating system है इसके मदर से हम applications develop करेंगे mobile की applications develop करने के लिए अभी android का use करेंगे और अभी यह android जो है वो limited limitations नहीं है कि simply वो mobile application develop करता है android अभी काफी चीजों में आ गया है tablet के अंदर है television के अंदर है mobile के अंदर आप उसका use कर सकते हो वो भी आगे मैं बताऊंगा किस किस जगह पर यह android use हो रहा है मेरी यह pdf के अंदर आगे बढ़ते है तो यह simply introduction था android का अब आगे हम देखते है next यह develop किस ने गया foundation of android उससे पहले थोड़ी हम history देख लेता है foundation of android से पहले थोड़ी history यहां पर सबसे पहले यह जो android जो था वो यहां पर जो history है हम बात करेंगे तो यहां पर एंड्यू रूबिन यह रहे एंड्यू रूबिन इन्हों ने यह android जो है उसका बोलते हैं न के उनकी help से यह develop हुआ android जो है वो first founder जो भी है वो कौन है एंड्यू रूबिन इन पहले एल्टो इन पहले एल्टो California United State in October 2003 वहां पर एंड्यू रूबिन ने यह develop किया android in 17th August 2005 Google acquire android incorporation since then it is in the subsidiary of Google incorporation यानी 2003 में एंड्यू रूबिन ने यह founder है जो android के उसके बाद 2007 के अंदर sorry 2005 के अंदर यह किस ने purchase कर लिया Google ने ठीक है 5th November open handset alliance एक group है companies का यह group है इसने इसका क्या किया इसने उसके अंदर जो भी coding है वो सब सब के लिए इसमें रख दिया इससी मदर से वर्ल्ड अच्छे से अच्छी application डेवलप बने यह इसका मिनिंग भी आगे बताऊंगा अभी जो मैं बोल रहा हूं वह यह है कि एंडी रूबी ने 2003 के अंदर इसको यह founder है उसके बाद 2005 में Google ने लिया और उसके बाद open handset alliance यानि वह development में उसको help कर रहा है ठीक है और android beta जो SD के release version है first release version वह 12th November 2007 में release हुआ तो यह history है by Andrew Rubin founder of android then google purchase android in 2005 August next आगे देखते है यह history है next जो हमारा topic है आगे open handset alliance क्या है actually open alliance open handset alliance OHA इसका full form है open handset alliance it consumption of several company यानि group of company है this group of company are allowed to use source code of android and develop application तो यह open handset alliance से यह group of companies है यह क्या करेगा source code जो है वह यूज करेगा android का उसकी मदद थे यह क्या करेगा application development करेगा application develop करेगा ठीक है यह companies में आपको बता देता हूं वह भी यहां पर यह इतनी companies है जो work करती है Samsung है Motorola है Vodafone है HTC है और यह सब भी है Dell है यह सब भी company जो है वह है open handset alliance तो यह आपको मालूम पढ़ गया ठीक है और सबसे और एक interesting चीज यह है कि सबसे पहले Android जो रिलीज किया वह android mobile वह HTC ने रिलीज किया ठीक है सबसे पहला जो mobile था वह HTC का था आगे बढ़ते है तो आपको यह मालूम पढ़ गया पहले मैं इंट्रोड़क्शन आपको बताया foundation of android वह बताया आपको उसके बाद open handset alliance ठीक है उसमें जो जो company है वह मैंने आपको बताई यह सबी companies है वह work करती है तो आगे बढ़ते है अब next हमारा जो topic है उसके अंदर यह आपको clear हो गया ठीक है तो आगे बढ़ते है अब next what is android versions what is android version actually अब यह version की बात आती है तो हम पहले में आपको बता देता हूं version क्या है actually version के अंदर क्या होता है नए नए versions release होते है तो उसके अंदर नए नए features क्या होते है एड होते है तो यहां पे जो भी हम देखेंगे कि वह alpha से लेके बीटा बीटा से लेके हम 10 के release के बीच में कौन को से नए features add हुए तो यह जो वर्जन से उसमें क्या होता है कि नए नए features add होते हैं तो उसके लिए यहां पर version release होते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम बात करेंगे version की तो सबसे पहले जो हमारा version है वह हम बात करते है आगे तो कि यहां पर सभी versions मैंने आपको one by one मैं अभी ले रहा हूं यह सभी versions मैंने अभी दे दिये है अब तक के एक 10 इसमें नहीं है बाकी सब है Android आलफा से लेके Android और यह तक और उसके बाद Android 10 ठीक है तो पहले देखते हैं Android आलफा सबसे पहला जो version था वह Android आलफा था Android आलफा जो version था वह और उसके साथ था उसके जैसा ही Android बीटा Android आलफा और Android बीटा यह दोनों versions थे यह सबसे पहले version आये थे इसके अंदर Android के अंदर जिसकी मदद से हमें जो भी इसके features थे वह हम use कर सकते थे आलफा और बीटा के तो आलफा और बीटा के जो versions के जो features थे वह सबसे पहले release हुए थे तो यहां पर आलफा बीटा तो यह सबसे पहले versions थे उसके बाद हमारे जो versions आये तो कि वह आलफा बीटा एंडरोड आलफा एंडरोड बीटा यह 1.0 1.1 यह दोनों almost same same ही है उसके features ठीक है यह तो यह आलफा और बीटा थे उसके बाद जो हमारे वर्जन आये वह थे next cupcake android 1.5 API level 3 तो एक्चुली कॉपकेप जो है उसके अंदर यह जो नेम है वह सभी food के उपर ही है तो यह वर्जन जब भी रिलीज हुआ यानि April 27 2009 तो यह क्या सपोर्ट करता था यह जब भी रिलीज हुआ तो यह widget सपोर्ट करता था अनिमेटेट स्क्रीन सपोर्ट करता था ट्रांजिशन सपोर्ट करता था ओटो रोटेशन ओप्शन वह जो था वह android application के अंदर यह सब android application के अंदर सपोर्ट करते थे new features थे अब एबिलिटी तो अपलोड वीडियो तो YouTube पिकासा यह सब के अंदर यह जो cupcake android version 1.5 API level 3 जब रिलीज हुआ तो यह सब features यह सपोर्ट करते थे ठीक है उसके बाद का जो वर्जन था वो था donut android 1.6 API level 4 यह कब रिलीज हुआ September 15 2009 उसके अंदर कौन कौन से features थे quick search box था screen size diversity थी और google play था यह तीनो features एड हुए उसके बाद जो वर्जन था clear android 2 API level 5 6 7 यह रिलीज हुआ October 26 2009 और इसके अंदर features यह थे google map navigation था home screen customization था और speech to text यह सभी application में support करने वाले features एड हुए थे उसके बाद जो version था फ्रोयो यह जो Android 2.2 API level उसका 8 था यह रिलीज हुआ May 20 को 2010 में इसके अंदर जो features थे voice action थी USB dhering and portable hotspot application के अंदर आप implement कर सकते तो speed memory and performance optimization यह सब आप इसके अंदर features एड हुए थे फ्रोयो के अंदर ठीक है उसके बाद जो आया ginger android 2.3 2.3.3 API level 9 और 10 के अंदर यह release हुआ December 6 2010 के अंदर और यह support for multiple camera यह multiple camera को support करता था ठीक है और उसके साथ यह gaming API को भी support करता था API यानि application programming interface जो आप उसका code यूज करके आप gaming बना सकते हो तो यह API support करता था फिर NFC वो support करता था फिर battery management था वो सब भी features इसके अंदर एड हुए थे ठीक है तो यह जो था हमारा gingerbird android 2.3 था उसके बाद आया honeycomb honeycomb android 3.0 3.1 3.2 API level 11 12 और 30 इसके अंदर यह release हुआ February 22 2011 और यह tablet friendly design था और system bar थे इसके अंदर और quick setting यह options यह जो features थे इसके अंदर add हुए थे तो आप यह features add कर सकते हो अपनी application के लिए तो यह था honeycomb उसके बाद यह हुए थे ice cream sandwich version के अंदर उसके बाद next वर्जन था जहली भीं android 4.1 4.3 API level 16 to 18 थे यह release हुआ जुलाइन नाइन 2012 के अंदर इसके अंदर क्या थे new google now था फिर actionable notification था और switchable account यह सब application के अंदर features add हुए थे यानि आप यह features add कर सकते हैं हो अपनी application के अंदर ठीक है उसके बाद आया kitkat यह kitkat जो है वह android का 4.4 और 4.4 w API level 19 और 20 है और यह release हुआ अक्टोबर 31 2013 के अंदर google फिर impressive design था और smart dialer यह यह सब्द है इसके अंदर features add हुए थे kitkat के अंदर उसके बाद था lollipop android 5.0 5.1 API level 21 22 यह release हुआ November 12 2014 में इसके अंदर क्या था material design यह notification देता था और multi screen यह features इसके अंदर add हुए थे next है marshmallow android 6.0 उसका API level 23 यह release हुआ 5th October 2015 के अंदर और इसके अंदर features कौन-कौन से add हुए थे now on tap permission can be turn off dozy and app study standby for battery optimization यह features इसके अंदर add हुए थे उसके बाद not android 7.0 API level 24 रिलीज on 22 अगस्ट 2016 multi windows support notification 6 switch apps by double tapping in overview button यह सब features add हुए थे next oreo और यह यह भी वर्जन है इसके अंदर features जो है वो क्या है तो के support videos picture in picture notification grouping performance improvement better usage optimization support for auto filler Bluetooth 5 Wi-Fi aware system level integration with VOIP apps यह सब इसके अंदर features add हुए थे किसके अंदर oreo के अंदर उसके बाद जो भी वर्जन है latest sorry pipe pipe जो है वो android का 9th major release है वो release हुआ 2018 7th March को और finally publish हुआ August 6th 2018 इसके अंदर क्या features है पाई के अंदर यह पाई कर सिंबोल है यहां पर सभी symbols यहां पर दिये गए है यह battery है adaptive battery life है adaptive brightness है apps actions है इसके अंदर navigation changes है volume slider है और screen rotation fixed है यह features pie के अंदर add हुए है उसके बाद next android 10 जो अभी अवे लेबल से April 3 2019 में रिलीज वा Android 10. Android 10 is the 9th big release of an Android operating system 17th version Android 10 has developed under the code name Android Q Google initially announced it on March 13 2019 the first beta version of Android 10 was released on the same day its second beta version was released on April 2019 features of Android 10 उसके अंदर क्या-क्या features available है unimprove file apps इसके अंदर file application जो है वो better है Wi-Fi sharing via QR code Wi-Fi sharing via QR code से आप कर सकते हो privacy and security settings platform है live caption है smart reply sound amplifier है guestors navigation है dark theme है location control है security updates है focus mode है और focus mode है और family link यह सब features available है Android 10 के अंदर तो यह सब भी वर्जन थे हमारे Android के मैंने आपको यह जो भी Android के वर्जन थे यहाँ सबी मेंने आपको यहां यहां पर दिखा दिया कोन-kोन से वर्जन liquid है यहां ITी है यहां से हम सब है यहां इंडरें बता देता हूं यह सब्धह वर्जन सब्बाश Hmmm यहां से मैंने स्टार्ट किया और आपको बताया यह आलफा यह बीटा यहां से स्टार्ट होता है यह वर्जन जो है यह अंडर्ट बीटा वर्जन जो है इसके अंदर क्या अवेलेबल्स था तो कि इस सपोर्ट वेब ब्राउजर टू शो HTML एं एक्स HTML यह सब करता था इसके अंदर क्या था दूसरा गूगल यह दोनों सेम थे अलफा और बीटा गूगल केलेंडर, गूगल मैक्स, गूगल सिंक्रोनस, गूगल सर्ट, गूगल टोक, मीडिया प्लेयर्स यह सब अवेलेबल्स था अंडोइड, अलफा अंडोइड, बीटा के दर उसके बाद केपकप, उसके बाद डॉंक, एक्लियर्स, फ्रोयो, जिंजर बर्ड, आइस्किम सेंड्वीच, जेलीबीन, किटकेट, लोलीपोप, मार्शमेलो, टी, ओरियो, और टेन, यह सब भी वर्जन्स अवेलेबल्स थे, मैंने आपको आलफा से लेके लेट टेस्ट वर्जन्स अभी आपको यहां पर बताए, उसके फीचर्स भी आपको मैंने एक्स्प यूज होता है, ऐसा नहीं है, आगे बढ़ते हैं, कहां पर यह Android यूज होता है, वो हम देखेंगा आज, तो आगे बढ़ते हैं, पिर से यहां पर, यहां पर Android के मैंने examples रखे हैं यहां पर types of device there are now more than 24,000 different android devices इतने devices available है पहला है mobile phone mobile phone के अंदर android use होता है उसके बाद android tablet से वो use होता है smart watch is help android का use होता है smart TV's के अंदर android का use होता है smart glass के अंदर Android one के अंदर use होता है फिर home appliance के लिए भी use होता है ठीक है तो यह सभी जगभा पे Android use होता है एक्चुली Android है वह एक operating system है ठीक है और उसके अंदर हम क्या करते हैं हमें android की help से हम लोग application develop करेंगे तो उसके लिए android का use करेंगे ठीक है तो यही था पहला हमारा जो मैंने मेरे जो introduction था वो मैंने आपको introduction बताया फिर से मैं बता देता हूं कि मैंने आपको introduction दिया कि android क्या है android is a linux based operating system थीक है उसके अंदर हम क्या करेंगे तो कि उसके अंदर हम application develop करेंगे उसके बाद इसकी history देखी उसके बाद अभी version देखे अब हम आगे बढ़ रहे हैं उसका framework तो next हमें देखना है उसका framework तो अब हम सी लाइब्रेरी की स्टैम पर यूज होती है वह हम देखेंगे ठीक है यह रहा कि यह देखिए वाट इजन एंडर्वड आर्टिटेक्चर यह अंडर्वड का आर्टिटेक्चर है यहां पर सबसे पहले तक पहले एप्लिकेशन पहला स्टैक्टर है जो इसके अंदर क्यावड करेंगे उसके षिवाई आपGMद करेगा करेंगा एपलिकेशन अंडरdeal कीमम स्पशेशिवРИ्च मैनजर यानि सब्सक्राइब चैपलिकेशन की यहां मारी एप्लिकेशन क्लीं हूण किसी का भी number है हमें dial करके उसमें call लगाना है तो इसके अंदर API प्रवर्ड करेगी टेलिफोनिक मेनेजर इस तरह से अलग-अलग tabs की application framework के अंदर API available से तो वो application framework में आएगा applications के अंदर application उसके बाद libraries यहाँ पर आपको inbit libraries मिलेगी सपोज मुझे database connectivity करनी है SQLite, SQLite के लिए मैं क्या करूँगा API का use करके मैं क्या करूँगा SQLite की API का use करके मुझे जो भी method और method है वो मुझे inbuilt मिल जाएगी मैं उसका API का use करके मैं connectivity करूँगा तो इसके लिए यह available से libraries ठीक है उसके बाद आएगा android run type android run type के अंदर क्या होगा मुझे DVM यानि Delvick virtual machine यह almost हम बोल सकते है कि Java का जो virtual machine है उसी तरह यह काम करके हमें देगा ठीक है code को हमें Delvick की help से हम क्या करेंगे यह हमें convert करके देगा code को यानि वो पहले जो code है हमारा उसको यह क्या करेगा जो code हमारा secure है वो code ही हमें क्योंकि इसके अंदर जो code यूज हुआ है वो जावा का ही है तो यह इस वन टैको हमारा जो बोला जाता है compiler है compiler और interpreter आगे बढ़ते है Linux kernel Linux kernel क्या है तो कि यह क्या है यह पूरा ध्यान रखेगा memory का management का security का drivers का जो भी है वो पूरा जो है Linux kernel को ध्यान में रखना होता है तो यह अपना ध्यान रखेगा display driver, camera driver जो भी driver हमें चाहिए वो सब power management है Wi-Fi के जो भी driver है यह सब जो responsibility है वो किसकी है Linux kernel की है अब हम देखते है मैंने description भी यहां पर नीचे दिया गया है सबसे पहले application application के अंदर यहां पर देखे description है वो मैं देखता हूं फिर से आपको device भी हो जाएगा application के अंदर android will shift with a set of core application including an email client, sms program, calendar maps, browse, contact and other all application are written using java programming language different types of application जो बनी है उसको हमको उन्होंने पहले part में यहां पर दिया है यानि application जो available है android की तो यह पहला architecture है आप SMS application है phone mobile application है phone applications है browser applications है तो यह पहला part है ठीक है उसके बाद application framework application framework क्या है the application framework provide the classes used to create android application application framework के अंदर inbuilt जो classes है वो हमें provide करेगा उसके मदद से हमें क्या कर सकते है वो classes का यूज करके application develop कर सकते है ठीक है उसके इंदर generic abstraction for hardware access and manage the user interface and application resource hardware का use करेंगे हम एक्सेस करेंगे hardware access करेंगे और उस और user को user interface और application resource को हम क्या करेंगे manage करेंगे यानि user interface भी हम access करेंगे through framework ठीक है तो यह application framework है यहाँ पे यहाँ पे available तो आपको जीश प्रेंवर का यूज करना है उसका आप यूज कर सकते है आगे बढ़ते हैं next libraries while android development while android development is done in java delvik is not a java virtual machine VM means virtual machine the core android library provide most of the functionality available in the core java library as well as android specific library actually यहाँ पे आपको inbuilt libraries available से वह मिलेगी उसकी मदद से आप क्या कर सकते हो code का लेस यूज करके आप API गरूपना जो भी कोई भी suppose method है वह उसको access कर सकते हो उसका use कर सकते हो उसके लिए आपको यहाँ पे libraries available है simply मैं आपको बता हूँ काफी है यहाँ पे media है framework है webkit है पर मैं आपको SQLite SQLite जो है वह database के लिए use होता है बाकी के जो है वह one by one में बाद में लूँगा अभी SQLite का simple example देता हूँ अगर मुझे अगर मैं SQLite की API access कर लेता हूँ और उसको मैं implement करता हूँ तो मुझे simply उसकी method है insert, update, delete जो भी method है उसको ही simply देना है उसके parameter में value pass कर दूँगा तो वो मुझे execute करके देगी SQLite के अंदर तो वो libraries main build use कर सकता हूँ libraries के अंदर classes होते है classes के अंदर method उसका में access कर सकता हूँ यह उसको implement भी करवा सकता हूँ जहां पर मुझे implement करवाना हो तो उसे बोलते है libraries ठीक है तो उसके बाद next आगे बढ़ते हैं next Android runtime Android includes a set of core libraries that provide most of the functionality available in the core libraries of the java programming language core libraries include a core libraries that provide most of the functionality available in core libraries यानि जो भी core libraries available से उसके अंदर क्या होती है जो functionalities होती है वो available होती है वो आप implement कर सकते हो every Android application run its own process हर एक Android application के एक अलग process है with its own instance of Delvick virtual machine उसका एक अलग से एक instance है और वो क्या करेगा Delvick virtual machine द्वारा वो execute होगा यानि यहां पर virtual machine जो java के अंदर virtual machine है उसी तरह Android के अंदर कौन करेगा वर्थ वाहिजन virtual machine Delvick ठीक है Delvick has been written so that the device can run multiple VMs efficiently तो Delvick जो है उसकी मदद से आप multiple virtual machines त्वारा आप जो भी device है उसको run कर सकते हो ready और last में जो है Linux kernel तो यहां पर application application framework libraries Android runtimes यह complete हो और last section है Linux kernel तो अब next देखते है Linux kernel जो है तो यहां पर Linux kernel जो है वो क्या करेगा Linux kernel है यहां पर इसका description थोड़ा बहुत पढ़ लेते है ऐसे तो मैंने बता दिया आपको वो memory management करेगा process का management करेगा security वो सब जो है वो क्यों करेगा तो कि Linux kernel Android releases on Linux version 2.6 for core system services such as security memory management process management network stack and drive model सभी responsibility जो भी है वो Linux kernel किये The kernel also act as an abstractions layer between the hardware and the rest of the software stack यानि hardware और software की जो भी requirement है वो fulfill कौन करेगा kernel और उसके साथ वो security memory management process management जो भी है वो कौन करेगा Linux kernel तो यहाँ पे आपको exam में भी यह फाइमाक्स में पूछा जाता है ठीक है और यह भी आपको मालूम होना चाहिए तो यह जो था यहाँ पे यह था Android architecture इसके अंदर अलग-अलग libraries available है जो requirement हो आपकी वो आप यूज कर सकते हो जो framework है जो framework आपको यूज करना है वो आप कर सकते हो जो भी kernel का आपको जील्स भी driver का यूज करना वो भी आप कर सकते हो दूसरी एक इंटरस्टिंग चीज में आपको बता देता हूं Android architecture को यहाँ पे complete हो गया Android code पहले camera के लिए जो एंडियो रुबीन था उसको यह इसने जो Android है उसका यहाँ पे foundation किया उसका main purpose पहले camera था पर camera के बाद यह actually android में इसका translation हो गया तो पहले उसका यह था कि इसको वो camera के लिए वो कर रहा था फिर यह किसमें यूज हुआ Android में और यहाँ पे आप देखिए अब Android जो है वो everywhere हर जगब पे available है और next देखते है Android architecture के बाद फोड़े बहुत इसके advantages, disadvantages है वो देख लेते है और यहाँ पे advantages यह है multitasking है फिर easy of notification यह notification easily देता है prompt करता message easy access to thousands of application via the Google Android apps market ठीक है यह easily available है हमारे लिए through Google Android apps market can install modified ROM आप ROM को modify कर सकते हो फिर widget इसके अंदर available है voice typing and actions और support VGA, 2D and 3D यह सब support करता है तो यह सब advantages है disadvantages यह है continuous interconnection internet connection और advertising यह दोनों इसके अंदर क्या है disadvantages है तो दोस्तो आज का मेरा जो topic था वो theoretical था introduction था android का उसके बाद उसका जो भी उसका जो history था वो बताया मैंने आपको उसके बाद उसके अलग-अलग version बताये उसके बाद framework, sorry उसका architecture बताया आपको android का और advantage और disadvantage आपको explain किये थोड़ी theory है पर एक या दो दिनों में आपको practicals भी start हो जाएंगे तो आप थोड़ा बहुत theory भी important है क्योंकि theory जो है वो concept clear होना चाहिए उसके बाद ही आप practical implement कर सकते हो तो दोनों चीजे required है फिर से थोड़ा बहुत आपको मैं explain कर देता हूं यहाँ पर कि भई overview देता हूं फिर से थोड़ा introduction फिर से मैं देता हूं जिसे आपको मालूम पढ़े introduction जो है मेरा मैं फिर से बता देता हूं Android का Android is a Linux based operating system for mobile device ठीक है यह operating system है mobile device के लिए और यह developed for application application के लिए यह developed हुई है और market के अंदर अभी जो application है four legs से भी ज्यादा है उसके बाद इसकी जो history है वो मैं आपको बता देता हूं इसका founder पहले कौन था एंडियो रुबिन उसके बाद Google और उसके बाद अभी जो है वो group of companies यानि open handset aliens उसके बाद जो next उसके versions थे तो उसके versions के अंदर सबसे पहले version जो था alpha और beta उसके बाद अभी उसके बाद जो था वो हमारे सामने है उसके बाद जो ice cream यहाँ पे android alpha beta cupcake था टॉनिट था eclairs था forio था ginger bird anycomb ice cream sandwich jelly bean, kitkat, lollipop marshmallow, nutty nugget, oreo और 10 यह सभी versions अवेलेबल से इसके अंदर नए-nए features add हुए है तो आप application के अंदर implement करवा सकते हो उसलिए versions आये उसके बाद next उसका क्या आया framework था तो framework sorry उसका आर्टी टेक्चर है android का यह android का आर्टी टेक्चर है उसके अंदर तो कि उसके अंदर हम क्या कर सकते है तो कि पहला जो layer है वह application है different types of application उसके बाद आप कौन-कौन framework use कर सकते हो तो इसके अंदर windows manager है activity manager है उसके बाद telephonic manager यह सब framework provide कर दे particular application मना आते हो तो उसमें यह framework use कर सकते हो suppose आप telephonic application मना तो आप telephonic manager use कर सकते हो इसके बाद libraries inbuilt libraries available है उसकी मदद से आप उसको access करके आप क्या कर सकते हो coding में implement करवा सकते हो suppose database के लिए आप SQLite use करते हो तो आप उसकी library use कर सकते है उसके बाद android run time के अंदर क्या हती है core library और dvl virtual machine virtual machine की तरफ काम करता है जैसे java में करता है उसके बाद linux kernel Linux kernel जो है वो क्या करेगा तो कि Linux kernel जो है वो memory management करेगा process management करेगा ठीक है और जो भी hardware और software के बीच में जो भी requirement है वो कौन fulfill करेगा Linux kernel तो उसके बाद उसके advantage और इस advantage है तो दोस्तों आज का हमारा topic था यहाँ पे complete होता है पहला session था Android का हमारा तो theoretical session था यहाँ पे मेरा यह session है वो complete होता है आज का मैं आप सबको बोलूँगा के Android के session स्टार्ट हो गए है practical session स्टार्ट होने से पहले मेरे हर एक वीडियो आप देख लो अगर आपको अच्छा लगे तो like करो comment करो मेरा complete tutorial है वो Android का one by one daily session के बाद daily का होगा और daily के link आपको Android के playlist के अंदर आपको मिल जाएंगे आपको कोई भी difficulty हो तो आप comment कर सकते हो आज का मेरा जो session था Android का first वो यहाँ पे complete होता है Thank you and have a nice day